पहनमान जी की पूजा से मिलता क्या क्या है सुनिएगा दस लाब है हनमान जी की पूजा से पहला लाब क्या भूत पिसाच निकट नहीं आवे यह पहला लाब है नेगेबिटी एनरजी परेषाम कर रही हो गंदे विचार बच्चों को आते हो छोटे बच्चों का मन असांत रहता हो, पढ़ने में दिक्कत रहती हो, रोज सुबह साम हनमान चालीसा का पाठ पढ़ाईए, इस चौपाई से हवन करवाईएगा, भूत पिसाच से, नकरात्म कूर्जा भग जाएगी, विचार सुद्ध हो जाएगे, और हनमान जी की जासे दूसरा लाबवी सुनिएगा, कैसी भी बाधा हो, कोई भी बाधा, कौन सी बाधा, क्रह बाधा, क्रह कितने होते हैं? नो, उनको क्या कहते हैं? नवंग्रह, अच्छा, नो ग्रहों में सबसे ज़्यादा खतरना कौन है? शनी देवता और हनमान जी ने सनी देव को ही ठिकाने लगाया लंका में जब सनी भाई साव उल्टे लटके थे जो हनमान जी पहुँचे बोले How are you? शनी देवता बोले क्या How are you? पेट की आतें सिर में आ गई उल्टे लटके पैर उपर है सिर नीचे हनमान जी बोले ये हाल क्यों है बोले पूंचो मत रामड के कार हनमान जी बोले तो करें क्या सनी देओ बोले हमें सीधा भर कर दो छोड़ाना मत सीधा कर दो हनमान जी बोले नो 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 सनी बोले क्यों बोले तुम बहुत खतर ना खो जो तुम्हारे साथ अच्छा करता है तुम उसी को चेवक चाते हैं सनी देवता वोलो हे बजरंग बली हम तुम्हाइ जरन पकड़ रहे कसम खा के कह रहे आप तो आप आपके दुनिया में जितने भक्त हैं हम उनको कभी पुरी नजर से नहीं देखेंगे यह हम आपको बचन देते हैं दूसरा लाब क्या नवक्र है कितने होते हैं इनको कहते नवक्र है लेकर नवक्र है के उपर अगर हनमान जी का हो जाए अनुक्र है तो क्या बिगाडेंगे नवक्र है यह दूसरा लाब है हनमान जी की पूजा से तीसरा लाभ क्या है जरा सुनिएगा तीसरा लाभ बड़ा प्यारा है नासे रोग हरेसब पीरा जपत निरंतर हनिमत बीरा यह हनमान जी की पूजा करने का तीसरा लाभ है रोग हो भीमारी हो दबा आप कामना कर रही हो आप हनमान जी की पूजा करिए हनमान जी के भक्त बन जाए हनमान चालीसा का बाट करिए तो होगा क्या तबा असर करने लगेगी रोग मिट जाएगा अच्छा चौथा लाब क्या है हनमान जी की पूजा से चौथा लाब हनमान जी के भक्तों को एक और बहुत बड़ी आए जो सतवार पाठ कर कोई छूटें बंदी महासुक होई ये हनमान जी की पूजा करने का चौथा लाब है क्या जो हनमान जी का भक्त होता हनमान जी की पूजा करता, वो कोट में, कचहरी में, मुकदमा में, बंधन में, उचाटन में, मारण में, बसीकरन में अगर बंधा हो, तो वो हनमान चालीसा पाट से, हनमान जी की पूजा से मुक्त हो जाता है, पांचमा लाब क्या है, हनमान जी की पूजा से, पांचमा पंच मुखी हनमान बन करके अही रामन जैसे को ठेका ने हनमान जी ने लगा दिया तो पंच मुखी हनमान जी की जो पूजा करता है उसके उपर कितना भी खतरनाक बाधा की गई हो उसकी बाधा हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाती है यह पांच मा लाव छटमा लाव क्या है कोई भी दुरघटना का लेख लिखा हो होगा तो लेकिन बड़े इस्तर में नहीं सुक्ष्मरूप में निकल जाएगा क्योंकि संकटते अनमान छुडावे मन क्रम बचन ध्यान जो लावे जटमा लाव है दुरघटना से बीर बजरंग भली बचाते हैं अब सात्मा लाव सुनिएगा आपको किसी भी प्रकार से कर्ज हो गया हो काम नहीं बन पा रहे हों आज आप नोट कर लीजेगा उपाय आप ग्यारा पत्ता पान के लें तांबूल उन पर राम लिखकर अपन गोत्र लिख दें और सनीवार या मंगलवार के दिन हनमान जी के चरणों में 11 बार जाकर चढ़ा दें एक एक पान का पत्ता साम को उठाते रहें 11 बार चढ़ाने से 11 पान के पत्ते आप अपने परस में रख लीजिएगा जहां जाएंगे काम फते करके आप आएंगे विया हनमान जी के भक्ति से septman उपाये लाभे आठ लाभ क्या है हनमान जी की भक्ति से depression हो गया हो स्ट्रेस हो गया हो दिमाग बढ़ा भड़ा ह्यां रहता होना की हा हनमान जी क्यों हूँ कपी है चंचल पानरों को देखकर सुभाव बस हसी छूट जाती हाजी या ना जी हनमान जी बंदर नहीं है अरे बंदर हैं भी फिर भी रामकथा के कारण ये सुंदर है हनमान जी को देखकर अच्छे अच्छे टेंसन में टेंसन मुक्त वाले हो जाते हैं और टेंसन युक्त वाले टेंसन म मुक्त हो जाते हैं यह हनुमान जी की भक्ति से आठमा लाव है नौमा लाव कौन सा है हनुमान जी की भक्ति से नौमा लाव है ज्यान और बुद्धी बढ़ती है जिस बालक का दिमाग कमजोर हो मंद बुद्धी हो हनुमान चालीसा का पाठ करिए अतवा करवाईए और उसको हनमान जी के चरोनों का जन प्रती दिन पिलाईएगा जय हनमान ग्यान कुन सागर जय कपी से पिर हो लो जागर जिस बालक को मंद बुद्धी हो आयू से पीछे चल रहा हो ब्रेन कमजोर हो हनमान जी ज्यानी नामा गिरगन्यम बुद्धी मताम वरिष्ठम है हनमान चालीसा का पाट करवा करके हनमान जी के चरोनों का जल प्लाईएगा नौमा लाव होगा बुद्धी प्रवल होगी और आप सबल हो जाएंगे तसमा लाब सुनिएगा अंतिम लाब हनमान जी की भक्ती से क्या है आहा हा यसकी प्राप्ती होती है और गुरू की कृपा होती है और जिसका गुरू बलवान होता है चेला पहलवान होता है इसलिए गुरू बलवान होना चाहिए इसलिए तो हनमान जी गुरू कैसे है जय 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 हनुमान भुसाई कृपा करम गुरु देव किनाई हनुमान जी को मानने बाले भक्त को दस्मा लाभ ये होता है एक बड़ियासा गुरु मिल जाता है होता क्या मेरा तार प्रभु से जोडे ऐसा कोई संत मिले श्री हनुमान जी की पूजा करने का दस्मा लाभ है एक अच्छे सद्गुरु की प्राप्ती हो जाती और हनुमान जी ही गुरु रूप में प्राप्त हो जाती है बोलो सितारा